आप सभी को एक बार फिर हमारे चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि आगामी 21 दो 2024 को झारखंड बोर्ड जैक मैट्रिक परीक्षा 2024 24 में विज्ञान विषय का सबसे महत्वपूर्ण एग्ज़ाम होने वाली है। और इस एग्ज़ाम में कैसे अधिक से अधिक नंबर लाएंगे, इसके चलते मैं आपको एक वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ। और यहाँ पे जो पहले वीडियो में मैंने दिया था कि पाँच प्रस पाँच मार्क्स के जो सबसे अधिक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसको सबसे पहले मैं आपको दिया था पहले वाले वीडियो में। आज मैं आपको तीन मार्क्स के जो क्वेश्चन है, तीन मार्क्स और दो मार्क्स के जो क्वेश्चन सबसे अधिक आने वाले चांसेस लगते हैं, उस क्वेश्चन को मैं आपको आज प्रोवाइड कर रहा हूं। और मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो में जो क्वेश्चंस हैं वो आपको अधिक से अधिक नंबर लाने में आपको मदद करेंगे। तो चलिए देर न करते हुए मैं आपको यह उस क्वेश्चंस के बारे में ले की ओर ले जाना चाहूँगा, जहाँ पे आप इसको देखकर अधिक से अधिक नंबर लाने का कोशिश करेंगे। और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि किस प्रकार अधिक से अधिक नंबर हम ला सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है <clears throat> फिजिक्स से, जो प्रकाश का परावर्तन या प्रकाश के अपवर्तन तथा उसके नियमों को लिखें। देखिए यहाँ पे यह क्वेश्चन क्या कहता है कि प्रकाश का परावर्तन या प्रकाश का अपवर्तन, ये दोनों में से कोई एक ही आएगा। या तो प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं, या प्रकाश के परावर्तन के नियमों को लिखें, या प्रकाश के अपवर्तन किसे कहते हैं और प्रकाश का अपवर्तन के नियम को लिखें। ये इनमें से कोई एक ही प्रश्न इसमें आ सकता है जो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यह दो नंबर या तीन नंबर से ज़्यादा नहीं आएगा। तो क्वेश्चन नंबर टू, यह यह भी फिजिक्स से है, जो उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण या लेंस में उत्तल लेंस अथवा अवतल लेंस में क्या लिखने के लिए आता है, अंतर लिखने के लिए भी यह क्वेश्चन बहुतों बार मैट्रिक में आया हुआ है। तो आप इस क्वेश्चन को भी देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, अवतल दर्पण के दो उपयोगों को लिखें। यह यह दो नंबर दो मार्क्स का ऐसा क्वेश्चन है कि यह बहुत बार आया है, तो इसलिए आप इसको बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट के रूप में ले सकते हैं। फिर चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार, गोलीय दर्पणों या लेंसों द्वारा प्रतिबिंब का बनना में से कोई एक प्रश्न यहाँ पे तीन नंबर का या दो नंबर का यहाँ पे जरूर रहेगा। या जैसे गोलीय दर्पण में अवतल और उत्तल दर्पण के सामने जो वस्तु रखे थे उस वस्तु का प्रतिबिंब कैसा था, वास्तविक था, कहाँ पे बना था, फोकस या फोकस या दर्पण के ध्रुव के सामने बना था। तो ये ऐसे जो आ, हम लोगों ने बनाया था वही उसके बारे में कोई एक प्रश्न यहाँ पे मैट्रिक में आने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है। फिर पांचवा क्वेश्चन, हीरे का अपवर्तनांक 2.4 है, इस कथन का क्या अभिप्राय है? यह भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। या जल का अपवर्तनांक 1.33 है, इसका क्या तात्पर्य है? यह भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो फिजिक्स से है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, दृष्टि दोष। दृष्टि दोष ऐसा टॉपिक है जहाँ पे मैट्रिक में सबसे ज़्यादा आने के चांसेस होते हैं। जैसे दृष्टि दोष जो तीन प्रकार का होता है, निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष और जरा दृष्टि दोष। उसमें से जरा दृष्टि दोष का अभी तक नहीं आया है, लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है निकट दृष्टि दोष किसे कहते हैं या दूर दृष्टि दोष किसे कहते हैं, या इसका कारण और इसका निवारण, यही क्वेश्चन आता है। दृष्टि दीर्घ दृष्टि दोष किसे कहते हैं, इस दोष के निवारण किस प्रकार से किया जा सकता है, सचित्र समझाएं, या दीर्घ दृष्टि दोष किसे कहते हैं, इसका कारण और इसके उपचार, इन दोनों में से कोई एक हंड्रेड परसेंट ही किया आएगा। क्वेश्चन नंबर सात, प्रिज्म द्वारा प्रकाश का वर्ण विक्षेपण किसे कहते हैं? प्रिज्म के द्वारा जो स्पेक्ट्रम बनने की घटना होती है, कृत्रिम स्पेक्ट्रम, प्रिज्म द्वारा प्रकाश का अपवर्तन जो वर्ण विक्षेपण की घटना को दर्शाता है, वो वाला क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर आठ, तारे क्यों टिमटिमाते हैं? तारे क्यों टिमटिमाते हैं, ग्रह क्यों नहीं टिमटिमाते हैं? तो यह तारे क्यों टिमटिमाते हैं, यह क्वेश्चन बहुतों बार आया हुआ है और आने की संभावना भी बहुत ही ज़्यादा बन रही है। क्वेश्चन नंबर नौ, यह भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा मैट्रिक में आया हुआ है, यह तीन मार्क्स से ज़्यादा अभी तक नहीं आया है। प्रतिरोध क्या है, किसी चालक का प्रतिरोध किन बातों पर निर्भर करता है, यह भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर दस, विद्युत लैंपों के तंतुओं के निर्माण में प्रायः टंगस्टन का ही उपयोग क्यों किया जाता है, यह भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ के गुण, पैटर्न या परिभाषा, इन किन्हीं तीनों में से कोई एक प्रश्न जरूर रहेगा। जैसे चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ के गुणों को लिखें, या चुंबकीय क्षेत्र रेखा का पैटर्न कैसा होता है, या चुंबकीय क्षेत्र रेखा किसे कहते हैं, या तीन टॉपिक में से कोई एक टॉपिक वाला क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट मैट्रिक में जरूर आने की संभावना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह, परिनालिका क्या होता है, यह भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर तेरह जो भी फिजिक्स से है, अतिभारण एवं लघुपतन को समझाएं। यह इतना क्वेश्चन, तेरह क्वेश्चन फिजिक्स में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह जो केमिस्ट्री से शुरुआत करते हैं, रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार, जो रासायनिक अभिक्रिया का प्रकार में जो संयोजन हमने पढ़ा था, वियोजन को हमने पढ़ा था, विस्थापन में एकल विस्थापन और द्विविस्थापन को पढ़ा था, उपचयन और अपचयन में जो रेडॉक्स अभिक्रिया, उसके बाद विकृत गंधिता और संक्षारण। तो यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर आपको दो नंबर या तीन नंबर की जरूर हंड्रेड परसेंट वो क्वेश्चन आएगा, तो आप लोग ज़रूर इसको रिविज रिवाइज कीजिएगा। अब तो ज़्यादा समय नहीं है, बस रिवाइज ही करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा <coughs> मार्क्स आएंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है? यह भी बहुत ही ज़्यादा विगत कुछ वर्षों से बहुत ही ज़्यादा ये क्वेश्चन अभी साइंस में आ रहा है। मैट्रिक झारखंड बोर्ड का यह सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन केमिस्ट्री में एएसी को माना जाता है। और यह क्वेश्चन नंबर सोलह जो संतुलित करने के लिए आपको ज़रूर मिलेगा, संतुलित करने का यह पाँच नंबर का नहीं, अभी तक नहीं आया, यह अधिकतम तीन नंबर का ही क्वेश्चन, चाहे प्री बोर्ड हो, चाहे मैट्रिक का जो प्री बोर्ड हो, चाहे टेस्ट हो, चाहे फर्स्ट टर्म में हो, तो यह मैं सबसे ज़्यादा इसको मैं इम्पोर्टेंट मानता हूँ और यह क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आने के चांसेस बनते हैं, तो आप इन क्वेश्चनों को ज़रूर देखें। क्वेश्चन नंबर सत्रह, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है, दो उदाहरण दें। यह भी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर अठारह, विरंजक चूर्ण के तीन महत्वपूर्ण उपयोगों को लिखें या यह बेकिंग सोडा के तीन उपयोग बताएं। यहाँ पे जो विरंजक चूर्ण है, बेकिंग सोडा है, धोने वाला सोडा है, तो ये जो क्वेश्चन यहाँ पे है, तीन चार टॉपिक पे जो क्वेश्चन केमिस्ट्री में है, यहाँ से एक क्वेश्चन दो, दो मार्क्स के जरूर आएंगे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, जिप्सम क्या होता है, इसको तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करने पर क्या होता है। जिप्सम तो आप पढ़े ही होंगे और जिप्सम से प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाया जाता है, तो यही इसी को ये से रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पे जरूर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस, उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं, किन्हीं दो उभयधर्मी ऑक्साइडों के नाम लिखिए। उभयधर्मी, उभय मतलब दोनों, धर्म मतलब जो अम्ल क्षार दोनों के, के गुण को प्रदर्शित करता है वही उभयधर्मी है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर बनता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, सोडियम धातु को मिट्टी के तेल में डुबाकर क्यों रखा जाता है, यह भी क्वेश्चन।
कहाँ गया ये?
हाँ?
यह भी क्वेश्चन यहाँ पे आ सकता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बाईस, आयनिक यौगिकों के गुणधर्म को लिखें। आयनिक यौगिक, आयनिक यौगिक के जो धन आयन और ऋण आयन से बने यौगिकों को आयनिक यौगिक कहते हैं, उसका गुणधर्म को यहाँ लिखना है, हम लोग तो पढ़े ही हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, भर्जन एवं निस्तापन क्या है, एक उदाहरण, एक एक उदाहरण देना है। भर्जन मतलब गर्म करने की प्रक्रिया, यह भी निस्तारण निस्तापन यह भी एक गर्म करने की प्रक्रिया है, लेकिन किसी को वायु की सीमित मात्रा में करते हैं और वायु की असीमित मात्रा में गर्म करने की प्रक्रिया को भंजन निस्तापन कहा जाता है। तो आप जो भी हो इसको आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, संक्षारण क्या है, संक्षारण से बचने के उपायों को लिखें। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, थर्मिट अभिक्रिया किसे कहते हैं, इसके कोई दो उपयोगों को लिखें। थर्मिट अभिक्रिया जो रेल की पटरी को जोड़ने के काम में आता है और धातुओं में सोल्डरिंग और वगैरह जो करने के लिए काम में आता है, थर्मिट अभिक्रिया के बारे में एक क्वेश्चन रहता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, प्रकार्यात्मक समूह या अभिलक्षकीय समूह किसे कहते हैं, निम्न यौगिकों में विद्यमान प्रकार्यात्मक समूह का नाम को लिखना है। तो एक दो तीन चार, इसको आप अच्छी तरीके से देख सकते हैं, यह भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है, मेंडलीफ के आवर्त सारणी में कितने आवर्त और समूह होते हैं, यह भी बहुत ही ज़्यादा केमिस्ट्री का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अब आते हैं बायोलॉजी सेक्शन से, हम लोग देखते हैं कि पित्त रस के दो कार्यों को लिखने हैं, सिर्फ दो ही। तो अगर दो कार्य बोलेगा तो यह तीन नंबर का नहीं आएगा, यह दो नंबर का ही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आने के चांस होते हैं। या दीर्घ रोम के दो कार्यों को लिखे, या रुधिर क्या है, इसके दो कार्यों को लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर उनतीस, भोजन के पाचन में लार की क्या भूमिका होती है, यह क्वेश्चन नंबर क्या है उन्नीस, जो बहुत ही ज़्यादा बायोलॉजी में इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर तीस, डीएनए प्रतिकृति का प्रजनन में क्या महत्व है, या आनुवंशिकता में डीएनए की भूमिका, या जीवाश्म क्या है, वे जैव विकास प्रक्रम के विषय में क्या दर्शाते हैं। तो इतना जो क्वेश्चन है यह सभी आपको दो मार्क्स के और तीन मार्क्स के क्वेश्चन सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो आप इसको अभी जितना भी समय बचा हुआ है उस सब, उस बचे हुए समय में अगर आप इसको पूरा करते हैं तो आप अधिक से अधिक नंबर लाने की संभावना आप में बन जाती है। तो इस तरीके से यह वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर एक बार कमेंट कीजिएगा। तो फिर मैं आपको अभी अगले वीडियो में ऑब्जेक्टिव के बारे में बताऊंगा, जो सबसे ज़्यादा आने वाले चांसेस मतलब बनते हैं, तो उसके बारे में मैं आपको अभी बताऊंगा। तो तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद। आप हमारे वीडियो को ज़रूर देखिए और ज़रूर कमेंट कीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।